हेलो एवरीवन, मैं उदय, आप सभी का स्वागत है टेस्टबुक के इस प्लेटफॉर्म पर। बहुत बच्चों के मुझे मैसेजेस आ रहे थे, बहुत बच्चों के मेल्स आ रहे थे कि सर DSSSB में कौन-कौन फॉर्म भर सकता है, क्या-क्या उसकी एलिजिबिलिटी है। तो उसके लिए एक प्रॉपर मैं video लेके आ गया हूँ। वैसे वैकेंसीज आ गई हैं इसी चैनल पर, आपको ऑलरेडी सब पता चल चुका होगा कितनी वैकेंसीज हैं, किस सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसीज हैं, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आप लोगों को पता चल चुकी होंगी। तो ऐसा कुछ नया नहीं है, लेकिन ये एक आ, कई बच्चों को डाउट फील हो रहा था कि सर कौन फॉर्म भर सकता है, राइट, क्या क्या एलिजिबिलिटी है, ये सारी चीज़ें बच्चे पूछ रहे थे। तो मैंने सोचा इस पर एक प्रॉपर video आप लोग के लिए बना दिया जाए ताकि कोई दिक्कत ना हो, एक बना दिया जाए video. तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन DSSSB के ऑफिशियल साइट पर आप जाके देख सकते हैं, राइट। शॉर्ट नोटिस है अबाउट वैकेंसीज के बारे में कि वैकेंसीज आई हुई हैं, उनका शॉर्ट नोटिस आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया होगा। तो इस video में हम बात करने जा रहे हैं कि Eligibility Criteria क्या हो सकती है, कौन-कौन भर सकता है, क्या-क्या होना चाहिए आपके पास। तो ऑल ओवर इंडिया से इन वैकेंसी में ऑल ओवर इंडिया से जितने भी लोग अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं, राइट, कर सकते हैं। और इसको देखने के बाद एक क्लियरिटी हो जाएगी, राइट। एलिजिबिलिटी को लेकर कहीं भी कोई प्रॉब्लम हो तो इसको देखने के बाद एक प्रॉपर तरीके से प्रॉपर तरीके से क्लियरिटी हो जाएगी, राइट। डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट भी आप लोगों को साइट पर मिल जाएगा और राइट, बहुत जल्दी आप लोग को मिलेगा, राइट। तो बहुत ज़्यादा उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 5118 वैकेंसीज हैं लगभग और काफ़ी अच्छी मात्रा में वैकेंसीज आई हुई हैं, राइट। हर बार मतलब DSSSB 100 से कम ही वैकेंसीज निकालता है, राइट। इस बार आप देख सकते हैं स्पेसिफिक पोस्ट भी देख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर काफ़ी वैकेंसीज आई हैं, तो ये एक बहुत अच्छी बात है आप सभी के लिए। अब आइए बात करते हैं Eligibility Criteria की, कि आप एलिजिबल हैं या नहीं है। सबसे पहले ग्रेजुएशन की बात करते हैं कि आपका 45% तो होना ही चाहिए ग्रेजुएशन में। कि कई बच्चे हमसे पूछते हैं कि कि कई बच्चे पूछते हैं क्या हर सब्जेक्ट में 45% होना चाहिए या हमारा टोटल होना चाहिए, एग्रीगेट होना चाहिए। तो देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, जो 45% जो क्राइटेरिया है मिल रहा है यहाँ पर टोटल होना चाहिए, राइट। ऑल ओवर ग्रेजुएशन में आपका 45% होना चाहिए। और रिलैक्सेशन मिला है S C S T student को 5% का रिलैक्सेशन है। जितने भी S C S T candidate हैं पूरे इंडिया से उनको 5% का यहाँ पर रिलैक्सेशन परसेंटेज में दिया जाएगा। तो अगर आपका 45% नहीं है तो भी आप एलिजिबल हैं 5% रिलैक्सेशन के साथ, और जनरल के लिए तो 45% होना ही चाहिए। अब दूसरा इंपॉर्टेंट जो मैंडेटरी क्राइटेरिया है आप सभी के लिए, जो बीएड जो डिग्री है वो कंप्लीट होनी चाहिए, राइट। बीएड डिग्री यहाँ पर कंप्लीट होना चाहिए।
जो according to R R rule है 2023, इसके अकॉर्डिंग एग्जैक्टली क्या क्राइटेरिया है। तो जो नया रिक्रूटमेंट रूल प्रोसेस है, जो कुछ महीने पहले, पाँच छः महीने पहले जो आया था, राइट, उस आर आर में ये बोला गया कि या तो आपका डीएलएड हो या तो आपका इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए, जिसमें बीएड है ना, बीएड ऐड हो, है ना, इंटीग्रेटेड कोर्स होता है चार साल का, डीएलएड होता है। तो अगर किसी ने इंटीग्रेटेड कोर्स कर रखा है या किसी ने डीएलएड किया है, तो डीएलएड किया है तो भी वो अप्लाई कर सकता है। ये आपका नए रिक्रूटमेंट रूल में था, लेकिन इसकी पुष्टि अभी हम नहीं कर रहे हैं। बीएड हंड्रेड परसेंट है, बीएड तो होना ही चाहिए आपके पास, राइट, बीएड कंप्लीट होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। ये चीजें आप लोग ध्यान रखिएगा। मैं आपको बता दूं, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है, तो वैसे नोटिफिकेशन में भी सब मिल जाएगा, लेकिन इस वीडियो में प्रॉपर वो मैं चीजें बता रहा हूं जो आपके पास होना चाहिए। तो अभी के लिए बीएड केवल कंप्लीट होना चाहिए, ये आप लोग ध्यान रखिए। ग्रेजुएशन में 45% होने चाहिए, एस सी एस टी को रिलैक्सेशन भी मिल रहा है, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं, सीटेट पेपर टू आपका होना चाहिए अगर आपका बीएड कंप्लीट है, सीटेट पेपर टू आपका पास होना चाहिए। और जो लोग अभी 2024 में हैं, आप सभी लोग एलिजिबल हो जाएंगे, है ना। फॉर्म फिलिंग आठ मार्च तक चलेगा, तब तक सीटेट का रिजल्ट आपके पास आ जाएगा। तो सीटेट वाले बच्चे सभी एलिजिबल हैं इस बारी जो देंगे, राइट, चाहे किसी भी ईयर में हो, आप आराम से सीटेट मान्य हो जाएगा, राइट। अब मार्क्स की बात करें, सीटेट में यूआर कैटेगरी के स्टूडेंट को 90 मार्क्स चाहिए होते हैं। ओबीसी दिल्ली के जो स्टूडेंट हैं, जो एबीसी ओबीसी दिल्ली का सर्टिफिकेट है, उनके 82 मार्क्स चाहिए। अगर कोई भी कैंडिडेट ओबीसी अदर स्टेट का है, उनको यूआर में दिल्ली में उनको यूआर काउंट किया जाएगा, उनके भी 90 मार्क्स होने चाहिए, नॉट 82, राइट राइट। तो ये चीजें ध्यान रखिएगा, जो अलग अलग मैं चीजें बता रहा हूँ ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। ओबीसी अगर अदर स्टेट का है तो उसके 90 होंगे, दिल्ली में वो यूआर काउंट किया जाएगा, ये चीज आप ध्यान रखिएगा सीटेट में। उसके बाद एससी एसटी सभी को 82 मार्क्स में यहाँ एलिजिबल माना जाएगा, राइट। फीमेल की अगर हम बात करें, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है DSSSB में वेरिएशन, सभी फीमेल के को एज रिलैक्सेशन है, ऑल फीमेल याद रखिएगा, और all state female 40 years, 40 years, right. आठ या दस साल का रिलैक्सेशन डिसेबल देता है। तो सभी महिलाओं all over, all over India से सभी विमेन को यहाँ रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो इसका कंफर्मेशन लगभग आप मानिए फाइनल जो नोटिफिकेशन उसमें तो रहेगा ही, लेकिन 40 ईयर तो आप मानिए, राइट, 40 ईयर्स जो महिलाओं को रिलैक्सेशन मिला है वो यहाँ पर क्लियर है, राइट, ठीक है। तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा और डिपेंड करता है डिटेल फाइनल नोटिफिकेशन पर।
राइट। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। कई बच्चों के मुझे मैसेज आए थे कि सर फीमेल की जो फीमेल का क्या होगा, मैक्सिमम एज बत्तीस होगा, right right. OBC Delhi student को तीन साल की छूट दी जाएगी, ओबीसी अदर स्टेट को कोई छूट नहीं, बत्तीस साल रहेगा, और पाँच साल की छूट है एससी एसटी कैंडिडेट को, राइट राइट। इसके अलावा अगर कोई पीडब्ल्यूडी है तो उसको दस साल की, राइट। तो ये चीज़ें भी आप लोगों को ध्यान रखना रखना है। सभी महिलाओं को लगभग कम से कम चालीस साल तक का तो रिलैक्सेशन तो मिलेगा ही। तो जो राइट लास्ट पेपर जो हुआ था उसमें शायद आठ साल की छूट मिली थी, दस साल भी हो सक, हो सकता है। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, एज क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी आपकी क्लियर हो गई होगी, राइट। जितनी भी हमने डिग्री यहाँ डिस्कस की है, ग्रेजुएशन होना चाहिए या आपका कंप्लीट होना चाहिए। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, फॉर्म फिलिंग करने से पहले हाथ में डिग्री, टोटल मार्क्स आपको पता होने चाहिए। तो अपीयरिंग वाले नहीं भर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। बायलिंगुअल पेपर होता है, टू हंड्रेड मार्क्स, हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका मार्क्स लैंग्वेज में पूछा जाएगा, राइट, टू हंड्रेड मार्क्स का। ये एग्जाम पैटर्न वगैरह सब इसी चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। नेगेटिव मार्किंग है जीरो पॉइंट टू फाइव की, इस वजह से कंपटीशन थोड़ा अच्छा हुआ यहाँ पर, राइट। टाइम आपको टू आवर्स का मिलेगा यहाँ पर। ऑनलाइन आपकी परीक्षाएं होंगी, ये भी याद रखिएगा, सीबीटी मोड ऑनलाइन परीक्षाएं होंगी, राइट। सब्जेक्ट हंड्रेड मार्क्स का पूछा जाएगा, ये सारी चीजें आप लोगों को बताया गया है। सब्जेक्ट आपका हंड्रेड मार्क्स का पूछा जाएगा, सारी चीजें बताई गई हैं, ठीक है। तो आई होप इतने से आपका क्लियर हो गया होगा, ज्यादा बताने की यहाँ जरूरत है नहीं, इतने से काफी कुछ आपका क्लियर हो गया होगा। Thank you very much.